नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम जानेंगे परियाग राज के टॉप 10 टूरिस्ट प्लेसिस के बारे में जहां पर सबसे ज़्यादा लोग गूमने के लिए आते हैं यह सहर हिंदु धर्म के लोगों के लिए एक बहुती महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर गंगा यमुना सरस्वती नदियों का संगम होता है और परसिद कुम्ब मेला भी यहाँ पर लगता है क्योंकि ये सहर महाभारत काल से ही अस्तित्तो में है इसलिए इसका काफी महत्तो है तो चलिए जानते हैं यहां के टॉप 10 टूरिस्ट प्लेशेस के बारे में इसमें पहले नमबर पर आता है त्रिवेणी संगम त्रिवेणी संगम परियाग राज का एक पवित्र इस्थान है यहां गंगा, यहुना और सरसोती नदियों का संगम होता है वैसे सरसोती नदिय यहां पर अद्रिश्य रूप में भैती है ऐसा माना जाता है यह तीनों नदिया पौराणी काल की बहुती पूजनिय नदिया है इसलिए इस जगा का काफी महतो है यहां पर हर 12 सालों में परसिद कुम्ब मेला भी लगता है माना जाता है कि यहां पर इस्णान करने से सभी पापों से मुक्ती मिलती है इसके बाद अगला इस्थान है आनंद भावन आनंद भावन नहरू परिवार का निवास इस्थान था जो की अब एक म्यूजियम है यहाँ पर स्वतंतरता आंदोलन से जुड़े कराकर्तियां और लेखों का परदसन किया जाता है यह एक काफी खुबसूरत भावन है जिसे 1970 में राष्टे संग्राले में बदलने के लिए इंदरा गांदी ने भारत सरकार को दान कर दिया था इसके अलावा आप यहाँ परियागराज में आ सकते हैं कुम्ब मेले में दुनिया का सबसे बड़ा कुम्ब मेला भी परियागराज में हर 12 साल के बाद आयूजित होता है कुम्ब मेला पूरे भारत में केवल 4 जगाव पर आयूजित होता है हरिद्वार, परियागराज, नासिक और उज्जैन में इस दौरान यहाँ पर करोडो संक्या में सरदालू आते हैं इसके अलावा हर 6 साल में यहाँ पर अर्ध कुम्ब भी आयूजित होता है और कुम्ब मेले में इसनान करने का अर्थ होता है पापों से मुक्ती इसके बाद अगले स्थान पर आता है खुसरो बाग खुसरो बाग परियाग राज के सबसे खुबसूरत और फेमस टूरिट प्रेसेस में से एक है इस बाग को जहांगीर ने अपने बेटे खुसरो के लिए बनाया था यहाँ पर खुसरो की समादी और सान्त में उसकी मा की भी समादी यहाँ पर बनी हुई है ये एक काफी खुबसूरत बाग है काफी लोग यहां पर गोमने के लिए आते हैं इसके बाद अगले इस्तान पर आता है तारा मंडल ये तारा मंडल 1979 में आनन्द भावन के बगल में बनाय गया था और इसे जवाहर संग्राले के रूप में भी जाना जाता है यहां तारू से जूड़ी वी कई जानकारिया आपको मिल जाएगी यहां पर एक मॉडल बनाय गया है जहां पर परेटग चंद्रमा और जूपिटर पर खड़े होने का अनुभाव ले सकते हैं इसके बाद अगले इस्तान पर आता है परियागराज का किला परियागराज का किला 1583 में मुगल समराट अकबर के सासनकाल के दौरान बनाया गया था लोग यहां इस विसाल किले की भव्यता और वास्तुकला को देखने के लिए आते हैं वैसे ये किला आम लोगों के लिए बंद रहता है लेकिन कुमो मेले के दौरान ये सब के लिए खोल दिया जाता है आम दिनों में आप इसको बाहर से ही देख सकते हैं इसके बाद अगले स्थान पर आता है असोग इस्तम परियाग राज का जो किला है इसके बाहर पर ही सोलवी सताबदी में एक संरसना का निर्मान समराट अगवर के द्वारा किया गया था और यहाँ पर इस्तित जो असोग इस्तम है इसके बहारी हिस्से पर ब्राहमी लिपी में असोग के सिला लेख हैं इसके बाद अगले स्थान पर आता है हनुवान मंदिर हनुवान मंदिर परियाग राज के संगम छेतर में ही इस्तित है इस मंदिर का निर्मान जमीन के नीचे किया गया है और भगवान हनुवान की मुद्रा पीछे की ओर जुकी हुई है ये भी एक परसित तीर तिस्तल है मंगलवार और सनिवार को विशेश रूप से यहां पर भक्तों की भीड रहती है इसके बाद अग्रिस्थान पर आता है अलफेड पार्क इस पार्क का निर्मान ब्रिटिस सासन काल के दोरान हुआ था इसे चंदर सेखर आजाद पार्क या कमपनी बाक के नाम से भी जाना जाता है ये पार्क 133 एकर छेतरफल में फैला हुआ है इस पार्क में महान करांती कारी चंदर सेखर आजाद ने अपने पराणों की आहुती दी थी ये परियाग राज में गूमने के लिए एक बहुती अच्छा इस्थान है इसके बाद अगले इस्थान पर आता है All-Sent Cathedral Church 19-वी सताबदी में बना All-Sent Cathedral Church इलाबाद का एक सांदर चर्च है Gothic Sally की वास्तुकला में बना हुआ ये एक खुबसूरत चर्च है ये चर्च भारत के सबसे सुन्दर चर्चों में से एक है और यहाँ पर हजारों प्रेटक इसे देखने के लिए आते हैं तो ये थे परियाग राज के टॉप 10 टूरिस प्लेस जहां पर सबसे ज़्यादा लोग गूमने के लिए आते हैं तो हमारा आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें जरूर बताएं हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे इस वीडियो को अधिक शादिक सेयर भी कीजिए अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले हम अपने इस चैनल पर टूर और ट्रैवलिंग से जुड़ी भी जानकारियां देते रहते हैं इसके बाद हम मिलंगे अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जय इंद